नमस्कार मैं प्राणिशीर अठोर और आप दीख रही हैं निक्स्ट नाइन न्यूज यूपी की स्यासत में इस वक्त काफी ज़्यादा स्यासी माहौल देखने को मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर चाचा और भतीजे की एक जुटता ने हर किसी दल हर किसी पाटी के होश उड़ा दिये हैं जस तरीके से यहाँ पर सपास संरक शक मुलाइम सिंग यादव जी के चले जाने के बाद उनकी बड़ी बहू डिमपल यादव आगे आई और यहाँ पर परिवार से लिकर राजनीती तक की जिम्मेदारी वेह बखुवी संभालती हुई दिखाई दे रही हैं डिमपल यादव ही एक परिवार का हिस्सा ऐसे रही जिन्होंने चाचा शिपाल यादव को फौन पर बाचीत करके मनाया लेकिन अब आने वाले समय में अखलेश कोई भी होते हैं उसमें क्या कुछ रंगलाती है क्योंकि मैनपुरी में एतिहासिक जीत दर्ज की गई डिमपल यादव की तरफ से 2,88,461 मतों के अंतर से उन्होंने बीजेपी की उमिदवार रगुरास सिंग शाक्य को हरा दिया जिसके बाद से दावे की ये जारे हैं कि कहीं ना क चाहिए उन्हें किसी भी पद की लालसा नहीं है वह अपनी जिम्मेदारियों को बिना किसी पद के भी बखुबी संभाल सकते हैं फिलाल देखा जाए तो समाजवादी पार्टी की लखनों में सपाकारेले में एक बैठक हुई जिसमें अखलेश ने साफ तोर पर कहा कि जो फैसली लेंगे वह सुईकार किये जाएंगे और इस पीस देखा जाए तो शिपाल यादव ने और भी तमाम तरीके से अपनी बात खुल कर रखी है चाचा शिपाल यादव ने यहां पर अखलेश की जमकर तारीव की है नेता प्रतिपक्ष को लेकर यहां पर जो मांग की जा रही है जो सवाल खड़े हो रहे हैं उसको लेकर भी उन्होंने अपनी बात रखी सबसे पहले शिपाल यादव ने कहा कि वह अपनी आखरी सांस तक सपा में बने रहेंगे चाहे उन्हें समाजवादी पार्टी में कोई पद मिले या ना मिले उनका कहना रहा कि समाजव बिपक्ष उन्हें बनाया जा सकता है और ऐसे में यहां पर अखलेश यादव चुपी साधे हुए नसर आए तो यहां पर शिपाल कहते हैं कि विधान सभा में बिपक्ष के नेता के रूप में अखलेश अच्छा काम कर रहे हैं सपा नेताओं को जूटे मामलों में फसाया जा रहा है उनके बच्चे भी सोशल मीडिया पर तस्वीरों को साज़ा कर रहे हैं ऐसे में देखा जाए तो यहां पर तमाम तरीके से प्रतिक्रियाएं भी देखने को विल रही हैं अब देखना यही दिल्चस्प होने वाला है कि चाचा शिपाल जो एक वक्त नाराजगी जाहिर करते हुई नजर आते थे लेकिन वहें नेता जी के चले जाने के बाद साफतोर पर ये भी कहें कि नेता जी का अक्स अखलेश में दिखाई देता है देखना दिल्चस्प होगा कि चाचा शिपाल जो नेता प्रतिपक्ष पद को लेकर जिस तरीके से अपनी बात सामने आ रहे हैं इन पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिकरिया है या आप बता सकते हैं कॉमेंट सेक्ष्ट बेर तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन निउस